नमस्कार दोस्तों, मार्केट एनालिसिस के वीडियो में आपका स्वागत है। मार्केट में आज हमको काफ़ी अच्छा सा गिरावट देखने को मिला। मॉर्निंग में ऐसा लग रहा था कि यहाँ से रिवर्सल हो जाएगा, पर मेरा एक था कि जो लेवल था वहाँ पे अगर ब्रेकडाउन दिया तो वहीं से हमको शॉर्ट देना था। उसकी वजह से मेरे ग्रुप में मैंने बताया था कि 24710 ध्यान में रखना, इसके नीचे काफ़ी अच्छा सा हमको पैनिक मिलेगा। और 910 था हमारा bank Nifty का लेवल, तो मेरे पास तो ऑलरेडी कल से मेरे पास शॉर्ट था जो मैंने आपको भी बताया था, मैंने उसको होल्ड किया था और उसके साथ में मैंने कुछ स्टॉक थे वो जो ग्रुप में दिए थे मैंने, और बाकी फिर मैंने दोनों ग्रुप में भी शेयर किया था कि अगर किसी को शॉर्ट करना है तो ये ध्यान में रख सकते हो, उस हिसाब से यहाँ पे अगर शॉर्ट करना है। काफ़ी अच्छा सा आज का दिन रहा था। और पहले समझते हैं कि यहाँ पे किस हिसाब से ट्रेड हुआ है और फिर हम समझेंगे कि कल हम इसको कैसे प्रिपेयर कर सकते हैं। आज हम फोकस करेंगे चार्ट पे ही, क्योंकि ऑप्शन का डेटा यहाँ पे आज जो है वो फार स्ट्राइक पे है तो उसका कोई मतलब नहीं बनता है देखने का। इससे अच्छा होगा कल मार्केट ओपन होने के बाद में 10 बजे अगर डेटा देखोगे तो सही रहेगा। तो पहले यहाँ पे Nifty का देख लेते हैं। तो ये हमारा रेजिस्टेंस था स्टार्टिंग में, ये हमारा मेक और ब्रेक रहता है। तो यहाँ से देखेंगे तो हमारा जो फर्स्ट कैंडल था इस लेवल पे, यहाँ पे जो ओपन हुआ उसी लेवल से रिजेक्शन मिला, एम पैटर्न कंफर्मेशन हुआ और यहीं से कंटिन्यूएशन दिया था। ये मैंने आपके साथ भी शेयर किया था कि ये हमारा रिजेक्शन पॉइंट है और कंटिन्यूएशन देख सकते हो। मैंने कुछ वीडियो में आपको बताया था अगर 24,578 लेवल ध्यान में रखना, तो इसने जो यहाँ पे बाउंस दिया था उसी लेवल के आसपास से देखेंगे तो ये पहला बाउंस आया, फिर से रिजेक्शन कहाँ पे हुआ, जो आपका पहला कैंडल पे यहाँ पे बाउंस आया था, वहीं से कंटिन्यूएशन नीचे आया। अब आपको क्या ध्यान में रखना है कि अगर यहाँ पे कोई भी रीजन से अगर एक बाउंस आता है और वापस ये 560 को ब्रेक नहीं करता है तो 500 पॉइंट ओपन हो जाएंगे दोस्तों। 500 पॉइंट यहाँ से ओपन होता है नीचे के लिए, यानी कि 24,000 और 23,900 के बीच में आपको एक सपोर्ट मिलेगा, वो कल हम समझेंगे। सेकंड है हमारा bank Nifty. Bank Nifty में ओपनिंग होने के बाद में हमने हाई लगाया और फिर यहाँ पे देखेंगे तो ये जो फॉल आया हुआ है ये हमारा क्या था, सपोर्ट था कि हमको शॉर्ट करना है, इसके नीचे ही करना है। तो यहाँ जैसे ही ब्रेकडाउन हुआ ये हमारा फर्स्ट टारगेट था 500। कल जो डिस्कस किया था कि अगर ये पैरेलल ट्रेंड लाइन में चल रहा है, सेंटर लाइन को ब्रेकडाउन दिया तो यहाँ पे सपोर्ट लेगा, वही किया, सपोर्ट लेके बाउंस दिया, ट्वीजर बनाया, ट्वीजर से फिर कंटिन्यूएशन हुआ। ये हमारा प्रीवियसली जो बाइंग जोन था उसी का हमने लो लगाया। अब यहाँ से ये कंटिन्यूएशन अगर होता है, यानी कि समझो कि जब भी ये ब्रेकडाउन होता है एक बाउंस देता है, जैसे यहाँ पे दिया है, तो अगर हमको कल एक बाउंस मिलता है और 400 के आसपास जाता है, फिर से रिजेक्ट होता है, मैं यहाँ पे प्रेफर करूंगा शॉर्ट करने का 340 के नीचे। तो जैसे ये 340 निकलेगा मैं यहाँ पे शॉर्ट का रखूंगा और ये हमारा फर्स्ट टारगेट रहेगा। ये जो हम 180 के नीचे जैसे ही निकलता है तो 51,000 थर्टी, वो ब्रेक डाउन दिया तो फिर मेरे लिए ये लंबा सा थोड़ा टारगेट ओपन हो जाएगा। कल एक्सपायरी भी है, अच्छा पैसा मिल सकता है। आज भी पुट में काफ़ी अच्छा था। मेरे पास जो हीरो जीरो मैंने ग्रुप में दिया था वो थर्टी फोर से था, उसने तो फिर हाई तो लगाया था दो सौ ढाई सौ के ऊपर, पर जो मैंने उनको बोला था हंड्रेड तक तो हमने फॉलो किया था। मेरा जो एग्जिट था करीबन एटी फाइव एटी सिक्स के आसपास था। मेरा जो आज शॉर्ट जो था मेरे पास स्टॉक्स में था। मैंने कुछ स्टॉक्स मेरे ग्रुप में कल से बताए थे। एक तो डिक्सन था जिसका चार्ट मैंने बताया था। अगर मैं इसको डेली चार्ट करूंगा तो थोड़ा आपको समझ में आएगा कि मैंने ये स्टॉक को क्यों सिलेक्ट किया था। तो एक तो यहाँ पे देखेंगे परफेक्टली कैंडल बना हुआ है, ये मैंने आज ही उनको शेयर किया हुआ था। डिक्सन हायर पे एंड पे जाके क्या बनाया था इसने, यहाँ पे दोजी कैंडल बनाया था। दोजी कैंडल के बाद में हमको क्या देखने को मिला यहाँ पे, almost open equal to high. फिर यहाँ पे जैसे ही लो ब्रेक किया कंटिन्यूएशन, ये 200 का मैंने ग्रुप में भी बताया कि यहाँ पे ये 15,000 का पिछला जो लो है वहाँ पे रिटेस्ट करेगा। वो 250 पॉइंट उस टाइम दूर था, मेरे पास पुट वहाँ पे था। फिर था एच एल, ये रिजेक्शन पॉइंट, ये इसका क्या था कंसोलिडेशन, क्योंकि प्रीवियसली ये रेजिस्टेंस था। जैसे ही आज निकला कंटिन्यूएशन इसमें भी देखने को मिला। और ही हमने एक पुट भी लिया था, ये मैंने ग्रुप में बताया था कल कि ये बेस्ट कैंडिडेट है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे ये ब्रेकआउट फेलियर है। जब भी ब्रेकआउट फेलियर होता है आपको एक बड़ा सा पैनिक देखने को मिलता है, जो आपको यहाँ पे देखने को मिला। आज का एक कैंडल साढ़े चार पॉइंट का है परसेंट है, तो यहाँ पे एक अच्छा सा पुट में भी पैसा बना था। एम सी एक्स था एक सेकंड वाला, इसको मैंने कल बताया था कि ये कैंडल ध्यान में रखना, हैंगिंग मैन कैंडल है, बॉडी के नीचे ओपन होता है, पैनिक आएगा। यहाँ पे परफेक्टली था, इसमें भी हमने, मैंने, मेरे पास पुट था, ये मेरे ग्रुप में पता नहीं उन्होंने पुट लिया था कि नहीं, पर मेरे पास पुट यहाँ पे ओपन था। तो ये था हमारा आज का शॉर्ट का अदानी, इसको भी दिया था। ये मेरा था पॉइंट कि यहाँ से ध्यान में रखना, ये निकला तो फिर यहाँ तक, तो अभी हाफ वे तो हम पहुँच गए, अभी और सेवेंटी पॉइंट्स यहाँ पे बाकी है। बजाज फाइनेंस आज इसका रिजल्ट था, तो रिजल्ट के हिसाब से मेरे पास पुट था, पर वो छोटी छोटा था, तो उसको फिर करीबन सिक्सटी परसेंट उसको जो बढ़ गया तो फिर मैंने उसको बुक कर लिया था। आज का दिन काफ़ी अच्छा रहा। अब यहाँ पे हमें फोकस करना है कल के लिए कैसे ट्रेड कर सकते हैं। दोस्तों अगर आप इस चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर करना, वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड शेयर जरूर करना। तो पहले यहाँ पे देखते हैं आप Nifty यहाँ पे, तो जो हमारा डेली कैंडल जो क्लोजिंग हुआ है बेरी से, काफ़ी दिनों के बाद एक अच्छा सा कैंडल देखने को मिला हुआ है। ये एक आपका प्रीवियसली सपोर्ट है, क्यों? क्योंकि अगर आप इसको यहाँ पे ड्रैग करते हो तो पता चलेगा कि ये लेवल के आसपास हमने काफ़ी अच्छा सा टाइम बिताया था। जब भी 61% के नीचे सस्टेन करते हैं, हायर चांस रहता है कि आप यहाँ तक आओगे। जब इस लेवल पे था तब बताया था कि इसको डब्ल्यू मत समझना, यहाँ पे अगर ब्रेकआउट फेल हो गया तो ये यहाँ पे हेड एंड शोल्डर बनाएगा। हेड एंड शोल्डर में क्या रहता है, हमने क्या डिस्कस किया था लास्ट टाइम, अगर ये एक्टिवेशन हो जाता है और होल्ड भी कर जाता है तो ये जो इसका रेंज रहता है, जैसे कि यहाँ पे था हमारा, हमने रेंज उस टाइम भी काउंट किया था, फिर से देख लेते हैं।
करीबन 1500 पॉइंट। तो अगर समझो यहाँ से आप 1500 पॉइंट फॉल होता है तो आप कहाँ तक जा सकते हो, ये आपका आता है कि आप प्रीवियसली जहाँ पे ये था तो 23 के आसपास का बनता है। तो पर अभी हम ये नहीं देखेंगे, हमारे लिए इम्पोर्टेंट क्या रहेगा कि ये ब्रेकडाउन देता है तो हमारे लिए ओपन हो जाएगा ये। और फिबोनाची से हम देखते हैं पहले, ये मैंने अगर यहाँ पे लगाया तो मेरा जो लेवल बनता है 24,158, सो 24,360 आएगा और उसके बाद में आता है 24,158। तो ये निकल गया, तो ये हमारा जो यहाँ पे स्टार्टिंग पॉइंट है उसी के आसपास एक पहला सपोर्ट बनता है। तो थर्ड कैंडल हम कल 24,158 तक का हम मान के चलते हैं। तो यहाँ पे मैं इसको मार्क कर दूंगा और इसको अभी डिलीट। तो ये हमारा रहेगा। उसके बाद में एक हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं बाउंस आएगा, फिर कंटिन्यूएशन मंडे को देखेंगे। Bank Nifty फ्लैग का ब्रेकडाउन, यहाँ पे भी एक हेड एंड शोल्डर बन रहा है, इसका यहाँ पे लोअर एंड पे जो सपोर्ट बनता है 50,500 के आसपास है, पॉसिबल कल भी बन सकता है। बाउंस में सेल करना है, क्योंकि क्या होगा कि अगर जिन्होंने आज शॉर्ट किया है, कल गैप डाउन ओपन होता है तो वो प्रॉफिट बुक करेंगे, तो क्या होगा कि फ्रेश सेलर होंगे उनको ये यहाँ पे एसएल हिट हो जाएगा और फिर से वो ऊपर से नीचे फ्रेश सेल हो सकता है। तो आ, दो तरीके से ट्रेड कर सकते हो। एक तो क्या होगा कि अगर ओपनिंग होता है, पहले ही पाँच मिनट का कैंडल लो ब्रेक करके फटाफट नीचे जा रहा है तो बेचना, क्यों? क्योंकि वो पैनिक सेल होगा। बड़ा गैप डाउन ओपन होता है तो कुछ नहीं, अगर आपके पास शॉर्ट है तो बुक करना, नहीं तो वेट करना बाउंस का। फिर Nifty काफ़ी वोलेटाइल रहा था आज, तो अभी भी इसमें जगह है नीचे, तो 23,500 तक के लिए आप ट्रेड कर सकते हो। जैसे ही लो निकलता है आप इसको शॉर्ट कर सकते हो। कल Bank Nifty का एक्सपायर है तो उसी हिसाब से हमको ट्रेड करना है। स्टॉक में सुबह आपको ग्रुप में बता दूंगा कि कौन से स्टॉक हमें फॉलो करना है। और ग्लोबल क्यूज की बात करें तो 18 पॉइंट है, पूरा फ्लैट ही चल रहा है, कोई मेजर वहाँ पे डिफरेंस नहीं है। क्रूड बढ़ा हुआ है 1.89, ढाई परसेंट के आसपास है। तो यहाँ पे एक गैप भी छूटा था, जो मेरा ग्रुप मेंबर है वो बता रहे थे, ये गैप छूटा हुआ है पर वो काफ़ी दूर है, इसके लिए उसको सस्टेन करना पड़ेगा ये लेवल के ऊपर 6040 <laughs> सॉरी 6040 के ऊपर सस्टेन कर गया तो एक अटेम्प्ट करेगा यहाँ पे हायर एंड पे जाने के लिए। अब वापस चलते हैं हमारे इंट्राडे चार्ट। तो Nifty का चार्ट में क्या आपको देखना होगा यहाँ पे कि अगर इंट्राडे करते हो तो जैसे अभी हमने डिस्कस किया कि ये लेवल इंपॉर्टेंट रहेगा 578, जब तक इसके नीचे है हमें सेल ऑन राइज रहेगा हमारा मार्केट, हम इसको अगर गैप डाउन अगर होता है समझो कि 400 के आसपास, तो इमीडिएटली कूद के मत बाय कर, बाय और सेल करना, वेट करना, क्योंकि अगर पहला कैंडल ही ग्रीन बन जाता है तो थोड़ा बाइंग आ जाएगा, और अगर पहला कैंडल छोटा बनता है और दूसरा कैंडल रेड उसके लो के नीचे बनता है तो एक पैनिक सेल आएगा।
इस हिसाब से आपको ट्रेड करना है 400 के आसपास। गैप अप ओपन होता है 578 के आसपास, यहाँ पे कोई भी बेरिश कैंडल मिलता है शॉर्ट करना, जैसे शूटिंग स्टार हो गया, फिर यहाँ पे आपको कोई भी बड़ा एक ओपन इक्वल टू हाई हो गया, बेरिश एंगल्फिंग, तो उसको शॉर्ट कर सकते हो। नीचे में 158 के आसपास आपका प्रॉफिट बुक होना चाहिए। इसमें बेस्ट क्या रहेगा कि अगर आप यहाँ पे इस लेवल के आसपास ओपन होते हो और यहाँ से फिर ब्रेकडाउन देता है तो एक अच्छा सा ट्रेड मिलेगा। फ्लैट ओपन में क्या होगा कि पॉसिबल है हम थोड़ा यहाँ पे साइडवेज हो जाएंगे, सेकंड हाफ में ब्रेकडाउन दे सकते हैं। तो ये क्या कर सकता है कि आपको ट्रैप करने के लिए यहाँ पे अगर फ्लैट ओपन होता है तो इस हिसाब से आएगा, फिर यहाँ पे आके ऐसा बताएगा कि ऊपर जा रहा है और फिर यहाँ पे नीचे आ जाएगा। तो ये जब नीचे आएगा तब एक आपका ट्रेड अच्छा सा नीचे मिल सकता है। 180 को के नीचे जितना सस्टेन करेगा आपके लिए नीचे बेरिश ट्रेड ओपन होगा। तो दोस्तों मैं आशा करता हूँ कि आज का ये वीडियो पसंद आया होगा। अच्छा लगा है तो दोस्तों लाइक एंड शेयर जरूर करना। थैंक यू, मिलता है नए वीडियो में। टेक केयर, बाय बाय।